तो भाई लोग, Yogipedia से लोगों को हो गया है ढेर सारा प्यार, इसीलिए अब Yogipedia भी लेके आ गया है रिकमेंडेशंस की बौछार। Yes, this video is specially to recommend you about my top 10 list of survival movies that made in India. Well hello, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। 10th place पे है मलयालम इंडस्ट्री से 2022 में आई मूवी Malayankunju. अनिल नाम का एक लड़का प्लेड बाय Fahad Faasil एक इलेक्ट्रॉनिक्स टेक्नीशियन है जिसको रोज सवेरे साढ़े तीन बजे उठ के काम करने की आदत है, क्योंकि उसे अपने काम में डिस्टर्बेंस बिल्कुल पसंद नहीं है। छोटी से छोटी आवाज भी उससे सही नहीं जाती और ऐसे में पड़ोस में एक जस्ट बोर्न बच्ची आती है और वो बराबर रात में ही रोती है। उसके रोने की आवाज से वो इतना चिड़चिड़ा होता है कि वो अब उसे सह नहीं सकता। लेकिन एक दिन बहुत बारिश के कारण लैंडस्लाइड हो जाती है और सब के सब मलबे में दब जाते हैं। फिर उस बच्ची के रोने की आवाज ही उसके जिंदा रहने की होप बन जाती है। अब उस लैंडस्लाइड से वो बचता है या नहीं, ये तो आपको मूवी में ही देख के समझ में आएगा। Fahad Faasil की एज यूजुअल ब्रिलियंट एक्टिंग, साथ में ए आर रहमान सर का म्यूजिक एंड रन टाइम सिर्फ दो घंटे का, मूवी को मस्ट वॉच बना देती है। मूवी अवेलेबल है अमेजॉन प्राइम पे, पर सिर्फ मलयालम लैंग्वेज में। नाइन्थ प्लेस पे है NH 10। Newly married couple vacation पे निकलते हैं, जहां आ, कुछ लोकल गुंडों से उनकी भिड़ंत हो जाती है और उसके बाद जो भी होता है वो आपके रोंगटे खड़े कर देगा। Anushka Sharma की ये पहली मूवी थी एज अ प्रोड्यूसर और इस मूवी में अगर सबसे ज्यादा आपको कुछ इंप्रेस करेगा तो वो है Anushka Sharma की एक्टिंग। ऐसी Movies ना उन्होंने इसके पहले कभी की थी, ना NH-10 के बाद अब तक की है। सर्वाइवल थ्रिलर में डेफिनेटली वॉचेबल मूवी है। 2015 में रिलीज हुई थी, जो जियो सिनेमा और Z5 पे आपको देखने को मिल जाएगी। एट्थ प्लेस पे है the burning train. I know I know आप में से बहुत से लोगों ने इसका नाम भी नहीं सुना होगा क्योंकि मूवी 1980 की है, जिसको मैंने अपने बचपन में देखा था। भाई उस वक्त ऐसी मूवी बनाना, hats off to the makers. Dharmendra, Vinod Khanna, Hema Malini, Parveen Babi, Jeetendra, Neetu Singh, Vinod Mehra, Danny Denzongpa, बाप रे, उस वक्त के एक से एक नायाब सितारे थे इस मूवी में। स्टोरी है एक इंजीनियर की जो इंडिया का सबसे फास्टेस्ट पैसेंजर ट्रेन इंजन बनाता है, पर स्टोरी का विलन यानी कि डैनी डेंजोपा उसके सपने को पूरा नहीं होने देना चाहता, तो वो उसके चलती ट्रेन में बॉम्ब ब्लास्ट करवा देता है और ब्रेक भी फेल करा देता है और फिर शुरू होता है रेस्क्यू मिशन। अब ट्रेन में बैठे लोगों को ये लोग बचा पाते हैं कि नहीं, जानने के लिए तो आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी, जो फ्री में अवेलेबल है जियो सिनेमा पे, इवन यूट्यूब पर भी। हाँ, बस पुरानी रेट्रो टाइप की मूवी अगर नहीं पचती तुमको तो हाजमोला खा के देखना, पर देखना जरूर। सेवेंथ प्लेस पे है Rajkumar Rao स्टारर Trapped. एक बंदा अपने आप को ऐसे घर में एक्सीडेंटली लॉक कर देता है जहां ना खाना है, ना पानी है, ना इलेक्ट्रिसिटी है और इलेक्ट्रिसिटी ना होने की वजह से मोबाइल में भी चार्जिंग नहीं है, बिल्डिंग भी खाली है पूरी, तो उसकी आवाज सुनने के लिए कोई नेबर्स भी नहीं है। Rajkumar Rao की ब्रिलियंट एक्टिंग आपको इसमें देखने को मिलेगी। आप लिटरली अपने आप को उसके जगह फील करने लगोगे और जो भी वो वहां से निकलने के लिए करता है वो सब देखने के बाद आपको भी लगेगा कि यस, मैं भी यही करता अगर मैं उसकी जगह होता। 2017 में आई ये फिल्म एक कमर्शियल सक्सेस मूवी थी और अब जी फाइव पे अवेलेबल है। सिक्स्थ प्लेस पे है Helen. 2019 में मलयालम लैंग्वेज में बनी इस फिल्म को लोगों ने इतना पसंद किया कि इसको दो नेशनल फिल्म अवार्ड मिले। फिर इसका तमिल लैंग्वेज में पहला रीमेक बना Anbirkiniyal नाम से 2021 में, और फिर ओडिशा में 2021 में ही फिर से इसका रीमेक बना Monalisa नाम से, और फिर Helen के ओरिजिनल डायरेक्टर ने ही 2022 में इसका फिर से रीमेक बनाया Mili के नाम से। एक लड़की जो एक रेस्टोरेंट में काम करती है और एक दिन गलती से रेस्टोरेंट के फ्रीजर रूम में बंद हो जाती है। क्या वो वहां से बच पाती है या नहीं, मूवी देखने के बाद आपको पता चल जाएगा। Helen अभी प्राइम वीडियो पर अवेलेबल है और इसका हिंदी रीमेक Mili नेटफ्लिक्स पे देखने को मिल जाएगी। फिफ्थ प्लेस पे है Pihu. किसी भी पेरेंट के लिए ये एक वर्स्ट नाइटमेयर होगा कि उसकी बेटी या बेटा घर में अकेला फंस जाए। मूवी में दो साल की एक लड़की है जिसकी मां ने सुसाइड किया है और अब वो अकेली लड़की घर में घूमती रहती है, ना खाना मिल रहा है ना उसको कोई सुन पा रहा है। एंड जिस तरह से ये सब दिखाया है ना भाई, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। यार कुछ सीन तो ऐसे है कि आप खुद बोलोगे कि यार Pihu रुक जा, मत कर ऐसा। मतलब एक्चुअली में आपको डर लगने लगता है कि अगर ये चीज वो कर लेगी तो क्या हो सकता है। 2018 में आई ये मूवी फ्री में अवेलेबल है यूट्यूब पे। फोर्थ प्लेस पे है Mission Raniganj. स्टोरी है जसवंत सिंह गिल नाम के एक माइनिंग इंजीनियर की, प्लेड बाय Akshay Kumar, जो एक रेस्क्यू मिशन लीड करता है जहां 65 माइन वर्कर्स रानीगंज के कोलफील्ड माइन में फंस जाते हैं। ये एक एक्चुअल में रियल स्टोरी पर बेस्ड फिल्म है जहां 1989 में रानीगंज के ही कोल माइन में ये हादसा हुआ था, जब एक ब्लास्ट के वजह से एक माइन में क्रैक पड़ गई और वो माइन फिर पानी से भर गई। सिनेमेटोग्राफी वाइज मूवी वॉचेबल है और कुछ सीन्स तो ब्यूटीफुली प्रेजेंट किए गए हैं जहां आपकी धड़कन भी तेज हो जाती है। 2023 में बनी ये मूवी नेटफ्लिक्स पे आपको देखने मिल जाएंगी। अब बारी है टॉप तीन Movies की, और भाई ये तीनों स्पॉट लिए है मलयालम इंडस्ट्री से ही आई Movies ने। थर्ड प्लेस पे है 2018। यस, मई 2023 में आई ये फिल्म एक डिजास्टर बेस्ड सर्वाइवल फिल्म है केरला फ्लड के ऊपर। भाई अगर सिर्फ इसके फ्लड बेस्ड सीक्वेंस की बात की जाए तो मूवी पूरी एक तरफ और फ्लड बेस्ड सीन एक तरफ। बहुत ही शानदार सिनेमेटोग्राफी है मूवी की, पर बनी है सिर्फ 26 करोड़ में। फर्स्ट हाफ में बहुत सारा स्टोरी बिल्डअप है, पर सेकेंड हाफ हर चीज को कवर करता है। ये एक मलयालम लैंग्वेज की फिल्म है, पर मूवी सोनी लिव पर हिंदी डब में भी अवेलेबल है। सेकंड पोजीशन पर है The Goat Life या Aadujeevitham. भाई इस मूवी के बारे में क्या कहना, Prithviraj के अगर आप फैन हो तो आपने ये मूवी देखी ही होगी, और अगर नहीं हो तो ये मूवी देख लो, फैन हो जाओगे आप उसके। रियल लाइफ इंसिडेंट पे बनी ये फिल्म नजीब नाम के एक लड़के की है जो पैसे कमाने सऊदी अरेबिया जाता है, लेकिन उसकी किस्मत उसे वहां फंसा देती है और वो कैसे उससे बाहर निकलता है आप इस मूवी में देखोगे। Prithviraj की brilliant acting, A R Rahman sir का सुपर्ब म्यूजिक और बहुत ही एक्सेप्शनल सिनेमेटोग्राफी मूवी को मस्ट वॉच बनाती है। मार्च 2024 में आई थी ये मूवी और रिसेंट न्यूज की माने तो ये फिल्म अब अमेजॉन प्राइम में जुलाई 2024 में रिलीज होगी। पर जब भी आए मेरा Recommendation है कि आप इसे जरूर देखना, और अभी अगर देखना चाहो तो आपको और भी रास्ते तो पता ही है, या शायद आप देख भी चुके होंगे। एंड फर्स्ट पोजीशन पे है none other than Manjummel Boys. इसके बारे में तो शायद ही किसी को ना पता हो। रिसेंटली रिलीज इस मूवी ने अपने कंटेंट के दम पर जो नाम कमाया है वो शायद ही किसी और फिल्म ने कमाया हो। मैं कलेक्शन की बात तो नहीं कर रहा, क्योंकि अगर ये मूवी हिंदी लैंग्वेज में थिएटर में लग जाती ना तो छप्पर फाड़ बिजनेस करती। भाई साहब क्या ही क्लाइमैक्स है इस मूवी का। लड़कों का एक ग्रुप गुणा के उसमें मस्ती करने जाता है और फिर उनमें से एक लड़का केव्स के अंदर भीतर गिर जाता है। उसके बाद की ये स्टोरी इतने सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स के साथ भरी है कि आपको स्क्रीन से बांध के रख देती है। अगर आपने अब तक ये मूवी नहीं देखी है तो you are missing hidden gem of Indian cinema. अभी जाके पहले ये मूवी देखो आप लोग, डिज्नी प्लस हॉटस्टार पे अवेलेबल है, वो भी हिंदी में। मेरी लिस्ट तो खत्म, पर कुछ स्पेशल मेंशन भी करना चाहूंगा। Airlift, real life based story जहां कुवैत से लोगों को Airlift करके रेस्क्यू किया जाता है। Apurva, एक लड़की को कुछ गुंडे किडनैप कर लेते हैं और फिर वो लड़की इस डेंजर से कैसे बचती है उसकी स्टोरी है। Welcome Home, नागपुर के एक फैमिली की रियल लाइफ स्टोरी है जहां दो स्कूल टीचर एक रिमोट घर में पॉपुलेशन काउंटिंग के नाम से जाते हैं और फिर ये दिन उनके जीवन का सबसे खतरनाक नाइटमेयर बन जाता है। बस वीडियो खत्म। पसंद आए या ना आए कमेंट्स कर देना और लाइक भी, और आपकी भी लिस्ट मुझे भेजना जरूर। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।